बीजेपी महिला नेता sonali phogat और मार्केटिंग बोर्ड के सचिव sultan singh से जुड़ा एक नया वीडियो सामने आया है। ये उसी दिन का बताया जा रहा है जिस दिन ये घटना हुई थी। बालसमंद की अनाज मंडी का वीडियो बताया जा रहा है। वहां पर जैसा दोनों ने कहा था कि वो शेड वाली जगह देखने के लिए पहुंचे थे। इसमें sultan singh नजर आ रहे हैं सफेद कमीज में, साथ sonali phogat एक तरफ वहां पर जा रहे हैं वो शेड वाली जगह पर। समर्थकों को थोड़ा दूर किया जाता है, जैसा कि काफी समर्थक गाड़ी के पास वहां पर नजर आ रहे हैं। जैसा कहा गया कि वो थोड़ा दूर आपस में बातचीत के लिए जाते हैं, समर्थकों को थोड़ा दूर किया जाता है। उसके बाद एक समर्थक थोड़ा नजदीक आ जाता है। आप इन तस्वीरों में देखिए, एक समर्थक नजदीक है, दोनों में अभी भी बातचीत वहां पर चल रही है, दोनों आपस में बातचीत कर रहे हैं और समर्थक थोड़ा दूर गाड़ी के पास काफी संख्या में वहां पर जमा है। फिर सोनाली थोड़ा सा दूर हटती है sultan singh से, समर्थक sultan singh के नजदीक पहुंचता है, वहां पर बातचीत अभी चल रही है। दूसरा समर्थक फिर नजदीक पहुंचता है, फिर तीसरा समर्थक वहां पर नजदीक sultan singh के इर्द गिर्द, और फिर एक तरफ लेकर sultan singh को वो लोग लेकर जाते हैं और काफी तादाद में दूसरे जो समर्थक हैं वो वहां पर पहुंच जाते हैं। आप देखिए sultan singh को यहां पर घेर रखा है और अभी जो नजर आ रहा है वो इस तरह की जैसे वहां पर धक्का मुक्की और मारपीट शुरू हो गई है। इस वीडियो में sultan singh के साथ नजर आ रहे हैं वहां पर सफेद कमीज में sultan singh और चारों तरफ समर्थक sonali phogat के। और आप यहां पर देखिए काफी तादाद में समर्थक हैं और फिर देखिए कि sultan singh वहां पर भाग खड़े होते हैं और ये देखिए कि वो भागकर एक दुकान की तरफ जा रहे हैं, जैसा वो कह रहे थे कि वहां से वो जान बचाकर एक दुकान की तरफ चले जाते हैं। समर्थक पीछे पीछे हैं, sonali phogat भी उनके साथ मौजूद हैं। उसके बाद लगता है जो दोनों वीडियो सामने आई थी, थप्पड़ मारने वाली और चप्पल मारने वाली, वो उसी दुकान की है जहां पर वो भागकर चले जाते हैं sultan singh. sultan singh का बयान उसके बाद आया था कि sonali phogat के समर्थकों ने भी उसे पीटा था वो थप्पड़ और चप्पल वाले मामले से पहले, और वो काफ़ी डर गया था। उसके बाद sonali phogat के समर्थकों ने उसे जान से मारने की धमकी भी दी थी।